Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप अपने whatsapp के होम पेज पर apna photo लगाना चाहो तो किस तरीके से whatsapp के होम पेज पर अपना खुद का फोटो लगा सकते हो। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं whatsapp के होम पेज पर apna photo kaise lagaye जाता है। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहला काम है कि आपको अपने नोटिफिकेशन को कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ स्लाइड कीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको डार्क थीम या डार्क मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसे आपको डार्क मोड में कर लेना है, यानी कि अपने फोन को यहाँ पर डार्क मोड में इनेबल कर लेना है। देन आपको यहाँ पर अब आपको प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है। अब प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है डिजाइनर टूल्स। अब डिजाइनर टूल्स प्रो के नाम से एक ऐप आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसी ऐप को आपको अपने फोन में इंस्टॉल कर लेना है, यानी कि डाउनलोड कर लेना है। अब डाउनलोड करने के बाद फ्रेंड्स, इस ऐप को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका डिजाइनर टूल्स प्रो जो ऐप है कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मोकअप ओवरले का, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको दो प्लस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको इस प्लस के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इस प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कोई परमिशन अलाउ मांगता है तो अलाउ ऑल के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो यहाँ से जिस भी फोटो को आप चाहते हो अपने whatsapp के होम पेज पर लगाना, उसे आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसा कि मान लीजिए फ्रेंड्स, इस फोटो को मैं लगाना चाहता हूँ whatsapp के होम पेज पर, तो इस तरीके से मैंने क्लिक कर लिया। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप भी क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको मोकअप ओवरले का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे आपको यहाँ पर ऑन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कोई परमिशन अलाउ मांगता है तो अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसी सेटिंग्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ओपेसिटी को यहाँ पर 80 पर कर लेना है। और यहाँ पर अगर आप अपने फोटो को नीचे के साइड में करना चाहते हैं तो इधर साइड में करेंगे तो आपका फोटो नीचे होगा, अगर इधर साइड में करेंगे तो आपका फोटो टॉप साइड में जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। अगर आपका फोटो ज़्यादा इधर हो गया है और या तो इधर हो गया है तो आप इधर से इधर कर लीजिएगा इस तरीके से। अगर इधर साइड में करेंगे तो आपका फोटो इधर आ जाएगा, अगर इधर करेंगे तो आपका फोटो इधर आएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर भी आपको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद फ्रेंड्स, अब आपको यहाँ से डायरेक्टली बैक हो जाना है। अब बैक होने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अपने whatsapp को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपके whatsapp के होम पेज पर फोटो लग जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो।
बट इसका एक डार्क मोड ये है फ्रेंड्स कि यहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाता है कि हर जगह ये फोटो आपको बैकग्राउंड में देखने को मिल जाता है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि हर जगह इसका डार्क थीम यही है कि यहाँ पर हर जगह ये फोटो देखने को मिल जाता है और whatsapp के होम पेज पर भी आपका ये फोटो देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप अपने whatsapp के होम पेज पर इस तरीके का फोटो लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।